नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। क्या दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित की मौत के जिम्मेदार दिल्ली के प्रभारी पीसी चाको है? ये मैं नहीं कह रहा हूँ, खुद शीला दीक्षित के बेटे संदीप दीक्षित ने ये आरोप लगाया है और उन्होंने इसको लेकर के चाको को एक चिट्ठी भी लिख डाली है। कहा है कि या तो आप माफ़ी मांगिए और नहीं तो फिर हम कार्रवाई करेंगे। क्या आखिरकार राजनीति में आरोप प्रत्यारोप, गुटबाजी, एक दूसरे को नीचा दिखाने या वर्चस्व की लड़ाई चलती रहती है, लेकिन संदीप दीक्षित ने अपनी माँ के जो बीस जुलाई को डेथ हुई थी और लगभग जो है ढाई महीने बाद आ, इस तरह की चिट्ठी क्यों लिखी, क्या इसके पीछे वजह हो सकती है? तो पहले बैकग्राउंड को समझते हैं। दरअसल दिल्ली में क्या हुआ था कि अजय माकन के इस्तीफे के बाद शीला दीक्षित को जो प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, उनके साथ तीन कार्यकारी अध्यक्ष भी बनाए गए, जिसमें जिसमें कि देवेंद्र यादव थे, राजेश लिलोटिया थे और हारून यूसुफ थे। लेकिन जब वो और पीसी चाको प्रदेश के प्रभारी थे, तो जो शीला दीक्षित हैं उनके काम करने का अंदाज एकदम अलग है। तो उन्होंने जब अपने तरीके से काम करना शुरू किया तो कहीं ना कहीं उससे कार्यकारी जो अध्यक्ष हैं, प्रदेश अध्यक्ष, वो भी दरकिनार हुए और पीसी चाको भी हुए, ऐसा उन लोगों को लगता है। और इसी क्रम में उन्होंने चौदह जिला कमेटियों और दो सौ अस्सी ब्लॉक के लिए जो पर्यवेक्षक नियुक्त किए, जो लास्ट में तनातनी के कारण बना, उसमें पीसी चाको या इन तीनों से कोई सलाह मशविरा नहीं किया। तो इसको लेकर के सत्रह जुलाई को जो है पीसी चाको ने एक शीला दीक्षित को चिट्ठी लिख दी कि आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, लिहाजा जो है ये तीनों कार्यकारी अध्यक्ष स्वतंत्र रूप से काम कर सकते हैं। और फिर उन्होंने इस बात पे भी नाराज़गी जताई कि जो पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए उनको नियुक्त किए जाने में मुझसे भी सलाह मशविरा नहीं किया गया और कार्यकारी अध्यक्षों से भी सलाह मशविरा नहीं किया गया। तो ये तनातनी अभी चल ही रही थी। सत्रह जुलाई की, सत्रह अठारह जुलाई की ये घटना, मतलब चिट्ठी, और उसके बाद बीस जुलाई को जो है उनकी डेथ हो जाती है। अब इसी को लेकर के संदीप दीक्षित ने पीसी चाको के ऊपर वार किया है और उन्होंने कहा कि हमारे जो मेरी माँ थी उनकी मौत के जिम्मेदार जो है सीधे सीधे पीसी चाको हैं। और वो कह रहे हैं कि अगर चाको शीला दीक्षित को मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं करते तो आज वह जिंदा होती, उनके निधन का कारण मानसिक उत्पीड़न है और निधन के ढाई महीने हो चुके हैं, इतने समय बाद भी दिल्ली का अध्यक्ष नहीं चुना जा सकता। माना जा रहा है कि आ, अब इसमें भी कोई डेवलपमेंट होने वाला होगा। और फिर जो है आ, कानूनी नोटिस भेजा उन्होंने आ, मिस्टर दीक्षित ने, और नोटिस में कहा गया कि चाको या तो शीला दीक्षित को मानसिक तौर पर प्रताड़ित करने के लिए माफ़ी मांगे या कानूनी कार्रवाई के लिए तैयार रहे। तो आ, ये भी साथ में कह रहे हैं कि यदि नहीं माफ़ी मांगते हैं तो पुलिस में भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ये बातें हैं। इस बीच दिल्ली में जो कांग्रेस का पेंच फंसा हुआ है वो ये है कि अब प्रदेश, अगला प्रदेश अध्यक्ष कौन, क्योंकि जो है फरवरी में अगले साल चुनाव है दिल्ली में।
तो अजय माकन ने इस्तीफा दिया, उसके बाद शीला दीक्षित जो है प्रदेश अध्यक्ष बनी। अब उसमें अजय अजय माकन को भी बताते हैं कि फिर से वो दावेदार हो गए हैं। अब दावेदारों में और कौन शामिल है, तो तीनों जो कार्यकारी अध्यक्ष है जिसमें हारून यूसुफ हैं, देवेंद्र यादव हैं और राजेश लिलोटिया हैं, वो भी हैं। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष जेपी अग्रवाल भी हैं, सुभाष चोपड़ा का भी नाम लिया जा रहा है, अरविंदर सिंह लवली रह चुके हैं, उनका भी नाम लिया जा रहा है। तो ढेर सारे दावेदार हो गए हैं प्रदेश अध्यक्ष के, उसमें एक नाम संदीप दीक्षित का भी है। लेकिन आज जब ये घोषणा होने वाली है तो ये चिट्ठी कुछ कह रही है कि आखिरकार जिस ग्यारह अक्टूबर को दिल्ली कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष नया मिलने वाला है, उसी दिन संदीप दीक्षित ने ये बम क्यों फोड़ा? क्या उनका पत्ता कट गया है इस वजह से उन्होंने ऐसा किया, या पीसी चाको की अगले प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति में महत्वपूर्ण भूमिका रही और जिसका जिसके भी नाम का ऐलान होने जा रहा है ये संदीप दीक्षित को पता चल गया है, इसलिए उन्होंने संदीप दीक्षित पे वार कर दिया। बहुत सारे इसको लेकर के कारण हो सकते हैं, क्योंकि राजनीति में होता क्या है कि जो सीधे सीधे सामने मकसद दिखता है ना कि इस वजह से हो सकता है, कई बार वो ऐसा होता नहीं है, होता कुछ और ही है। अदरवाइज ढाई महीने बाद इस चिट्ठी का कोई मतलब नहीं, या तो मौत के कुछ दिनों बाद ही ये बात आती, वो आरोप लगाते तो समझ में आ रहा है। उसके पहले जो है संदीप दीक्षित जा कर के सोनिया गांधी से मिलते, लंबी गुफ्तगू हुई थी और ढाई महीने इस बीच में बीत गए। अब उन्हें ध्यान आया कि नहीं नहीं, अब उनके माँ के जो डेथ हुई थी उसके वो मानसिक उत्पीड़न की वजह से हुई थी और ये उत्पीड़न और प्रताड़ना जो है इन्होंने पीसी चाको ने दी थी, लिहाजा वो जिम्मेदारी लें, माफ़ी मांगें या जो है फिर जो है कानूनी कार्रवाई के लिए तैयार रहें। तो लगता है कि कुछ है, पॉलिटिकल मोटिव भी है। बहरहाल दिल्ली कांग्रेस को जो है नया प्रदेश अध्यक्ष मिलने वाला है, उम्मीद है कि शायद आज घोषणा हो जाएगी, नहीं तो एक दो दिन में हो जाएगी। तो देखते हैं कि क्या निकल कर के आता है फाइनली और पीसी चाको क्या जवाब देते हैं, क्योंकि पीसी चाको से भी पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि अभी मैंने देखा नहीं है कि चिट्ठी में क्या है। तो देखते हैं चिट्ठी में क्या मजमून है, फिर पीसी चाको का क्या जवाब होता है, फिर जो है क्या हाईकमान इसमें बीच बचाव करता है और जो है मामले को शांत किया जाता है या लड़ाई यूं ही ये बढ़ती जाएगी। तो जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।